नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको सुनाने जा रही हूँ Hindi sahitya की सुप्रसिद्ध लेखिका नासिरा शर्मा द्वारा लिखी हुई एक कहानी, मेरा घर कहाँ। लाली धोबिन की मिट्टी तभी से पलीत थी जब से उसका मर्द मरा था। तीन बच्चों के संग अड्डे पर जाना और घर घर से जाकर कपड़े समेटना अब उसके बस की बात नहीं रह गई थी। छोटा लड़का साल भर का था। कभी गरम स्त्री पकड़ लेता तो कभी धुले कपड़े पर अपना लकड़ी का चटुआ फेंक धब्बा लगा देता। तंग आकर लाली ने घरों में काम करने की ठानी। बर्तन, झाड़ू और आटा गूंदने से उसके पास इतने पैसे आने लगे कि वह चैन से रोटी के साथ लहसुन की चटनी खा सकती थी। बड़ी लड़की सोना दस ग्यारह साल की हो रही थी। मोहल्ले के लड़कों के लिए आकर्षण का केंद्र थी। गंदे नाले के पास बसी यह झुग्गियाँ बिना पानी के बजबजाती रहती थीं। हर तरह की गाली और धंधे यहाँ के लोगों की दिनचर्या थी। फैशनेबल कॉलोनी के सामने बसी यह बस्ती अपने में एक हकीकत थी। लाली के पति राजा ने इस खाली मैदान में औरों की तरह कब्जा पाने की नीयत से झुग्गी डाली थी। गांव में बेरोजगारी से तंग आकर दोनों शहर की तरफ लपके थे। कुछ दिन चैन से गुजरे, फिर उसे लत लग गई पन्नी पीने की और उसी के चलते वह एक दिन नशे की हालत में चल बसा। जवान होती लड़की को बचाने के चक्कर में लाली ने हालात के सामने हथियार डाल दिए और रोज रोज राह रोकने वाले अधेड़ बदमाश दिगंबर दादा के घर बैठ गई। अब उसके तेवर दूसरे थे। दिगंबर का बस्ती पर दबदबा था। चाकू, कट्टा, लाठी, जंजीर उसके खिलौने थे। दिगंबर की घरवाली को मरे चार पांच साल गुजर गए थे। इस बीच दिगंबर भी औरतों को पटाते हुए और जोर जबरदस्ती करते करते थक चुका था। उसे घर में रोटी के साथ पैर दबाने वाली एक औरत की जरूरत थी। कई महीनों तक नीम के नीचे बैठी लूली फकीरन के बारे में सोचता रहता कि जवान है, सुंदर है, मगर दोनों हाथ यहीं पर वह आकर रुक जाता, जबकि फकीरन राजी थी। उन्हीं दिनों लाली जब किसी लौंडी की शिकायत लेकर आई तो उसने फैसला कर लिया कि इस धोबिन को अपने घर के घाट से कहीं जाने नहीं देगा। लाली के लड़की सोना को तो तीन वक्त खाने को मिलने लगा तो उसकी आंखों में तरावट और बदन पर गदबदापन आने लगा। उम्र भी रस्सी कूदती तेरह पार कर चौदहवीं में लग रही थी। लाली को उसकी शादी की फिक्र थी। सोना भूख का मजा चख चुकी थी। सो दिगंबर दादा के पैर दबाने, भांग पीसने और सर में तेल डालने पर उसे कोई ऐतराज न होता, मगर शादी से उसकी जान निकलती कि जाने कहाँ माँ भेजे और सारे दिन खटने के बाद फिर वही रोटी और चटनी के लिए खिटखिट। मगर लाली अब उठते बैठते उसके दिमाग में इन जुमलों की सुइयां चुभोती कि लड़की का असली घर शौहर का घर होता है, माँ बाप तो बस लड़की के पालने वाले होते हैं, यही दुनिया का कायदा कानून है।
सोना का ब्याह बिरादरी को खाना खिला, बाजे गाजे, दहेज के संग ननकू के साथ हो गया। निकाह के बाद ननकू सोना को विदा कर अपने घर मंगोलपुरी ले गया। उसका परिवार बड़ा था। फूफी, ताई और उसकी माँ विधवा होकर एक साथ रहती थीं और प्लास्टिक की चप्पलों के तले के तीन छेदों में पट्टा डालने का काम करती थीं। वही उनकी रोजी रोटी थी। ननकू सुबह जाकर आठ दस गट्ठर तले और पट्टे के ले आता था। ननकू के पास एक कमरा था। उसी में खाना, पीना, सोना बिछोना था। सोना नई दुल्हन थी। तीन विधवाओं के बीच खाना पकाना, सजना संवरना और पति के संग कुछ घंटे अकेले कमरे में रहना उसकी ज़िम्मेदारी थी। बाहर धूप या छांव में बैठ तीनों काम करती और दोपहर में पांचों साथ खाना खाकर कुछ देर सुस्ताते थे। यह ज़िंदगी सोना ने कभी जी नहीं थी। उधर झुग्गियों में खेलकर बड़ी हुई, फिर पाँच छह साल की थी जब से घर घर स्त्री के कपड़े माँ बाप के साथ मांगने जाती और जब दिगंबर दादा की रखेल की बेटी कहलाई तो अकड़ कर चलना सीख गई। परेशान करने वाले लड़कों की उसने ऐसी खबर ली थी कि वह सोना को देख रास्ता बदल लेते थे। यह शादी भी दिगंबर दादा के दबदबे के चलते हुई थी। ननकू पहले नशे की पुड़िया बेचता था। एक दिन पुलिस पकड़कर ले गई। उस समय दिगंबर जाकर छुड़ा लाया था। वहाँ की मार से डरकर उसने स्मैक के धंधे से तौबा कर ली थी। अब शरीफ बन गया था। उसे सोना का चटपट हर एक से बात करना, हंसना बोलना बहुत अखरता था। खासकर तब जब सब जानते थे कि सोना की माँ लाली धोबिन दिगंबर दादा की रखेल है। सभी जानते थे कि दंगे फसाद में लूट का माल दिगंबर के घर भरा था। इस बार जो बम फटा तो दिगंबर उसमें उड़ गया। लाली की दुनिया उजड़ गई। उसको डर ने घेर लिया कि कहीं उसको बस्ती वाले लूट न लें या फिर दिगंबर का दाहिना हाथ कहलाने वाला रघु उसको अपनी रखेल न बना ले। अब हालात ऐसे थे कि उसे किसी मर्द की ज़रूरत पड़ती, इसलिए वह झटपट सीमापुरी में मकान ले पहलवान की ट्रक पर सारा माल लदवाकर रातों रात झुग्गी छोड़कर भाग ली। हफ्तों उसने अपनी खैर खबर सोना को न दी। सच पूछा जाए तो वह अपनी ज़िंदगी को अपनी तरह जीना चाहती थी। उसके पास माल काफ़ी था। दोनों लड़कों का नाम वह स्कूल में लिखवा चुकी थी। रोज के खर्चे के लिए उसने कपड़े इस्त्री करने फिर से शुरू कर दिए थे। इससे मोहल्ले में जान पहचान जल्दी बन गई और यह बताने में भी आसानी हुई कि उसका पति राजा पुलिस लाइन में धोबी था। मरने के बाद नौकरी गई, सो इस मोहल्ले में आन बसी। सोना को ननकू ने जब मोहल्ले के जवान लड़कों के संग कई बार हँसते बोलते देखा और मना करने पर भी कहा नहीं माना तो उसने सोना की जमकर पिटाई कर दी। बदले में सोना ने भी ननकू के सर पर बेलन दे मारा।
तीनों विधवाओं ने ऐसी लड़की कहाँ देखी थी जो मियाँ को पीट कर रख दे? सो उठते बैठते बुरा भला कहती। दिगंबर के मरने से वह डर भी खत्म हो गया कि सोना मायके जाकर उसकी शिकायत करेगी और अब तो उसकी माँ भी लापता है। ऐसी हालत में जो होता है वही हुआ। बढ़ती लड़ाई से तंग आकर ननकू ने सोना को घर से निकाल दिया। उसने जब अपने कपड़े और बिस्तर मांगे तो जवाब ने सबने मिलकर उसके गहने भी उतरवा लिए और उसे धमकाया कि यह घर उसका नहीं है, जो फिर यहाँ कदम रखा तो पैर काट दिए जाएंगे। सोना एक बार फिर सड़क पर बेसहारा खड़ी थी। बाप और पति का घर का जादू झूठा साबित हुआ। माँ का पता नहीं था। उसका दूर का चचा नीति बाग में स्त्री का काम करता था। पिता के मरने के बाद एक दो बार आया था। वही एक सहारा बचा था। रोती धोती वह मंगोलपुरी से नीति बाग बिना बस का किराया भरे पहुंच गई। बड़ी बड़ी कोठियों के बीच वह चाचा को कहाँ ढूंढे। एक दो फल के ठेले वालों से उसने पूछा कि रमजान धोबी को जानते हो? जवाब ना में मिला। आखिर में थक कर वह पेड़ के नीचे बैठ गई, जिसके पास किसी घनश्याम धोबी का अड्डा था। कुछ देर बाद घनश्याम कपड़े देकर लौटा तो सोना ने उससे रमजान के बारे में पूछा, तू कैसे जानती है उसे? वह मेरा चाचा है, मेरे अब्बा राजा का दूर का रिश्तेदार। उसके मरने पर आया था। तू? मैं सोना हूं। मेरा ब्याह मंगोलपुरी के ननकू के साथ माँ ने किया था। उसने मुझे मारपीट कर निकाल दिया। माँ जाने कहाँ चली गई है दिगंबर दादा के मरने के बाद। अब मेरा सहारा कोई नहीं है, कहाँ जाऊं? मेरे झोंपड़े चल, वहीं रह। आखिर मेरी भी कोई जिम्मेदारी बनती है ना? मतलब तू? अकड़ कर खड़ी हो गई सोना। मैं रमजान हूं, नाम बदल लिया है, सुख से रहता हूं। घरवाली गांव गई है, झोंपड़ी में रह ले कुछ दिन, काम ढूंढ दूंगा किसी कोठी में। रमजान ने हंसकर कहा। उसकी बात सुन सोना की चढ़ी सांस की गति मध्यम पड़ी और गुस्सा काफूर हुआ। रमजान चाचा और घनश्याम प्रेस वाली की झोंपड़ी जो कुछ दूर पर थी, वहां जाकर सोना ने चैन की सांस ली और भर गिलास चाय बना ली और पी ली और बिखरे बर्तन कपड़ों को समेटने लग गई। उसका माथा भी घूमा हुआ था। जिंदगी के इस बदलाव से अभी वह समझौता नहीं कर पा रही थी। दुख सुख तो लगा ही रहता है, मगर इतनी उठा पटक भी कैसी कि सर से छत ही छिन जाए और कहने को कोई घर न बचे। कुछ दिन इस इंतजार में गुजर गए कि शायद ननकू उसे लेने आ जाए और बात रफा दफा हो जाए। इस बीच रमजान ननकू के घर दो बार हो आया, मगर वे सोना को वापस बुलाने पर किसी तरह राजी न हुए।
रमजान की परेशानी यह थी कि चार हफ्ते बाद घरवाली मैं तीन बच्चों की टपकने वाली थी। सोना को देखकर उसका माथा फिर जाएगा। सोना को कहीं काम मिल नहीं रहा था। तंग आकर एक दिन सोना खुद मंगोलपुरी गई ताकि लड़ लड़ाकर अपना हक जमाए और फिर से रहना शुरू कर दे। मगर वहां पहुंचकर उसके हाथों के तोते उड़ गए। घर के सामने झिलमिल पन्नियों का नन्ना सा छत्तर बना था। औरतें गाना गा रही थीं। सामने बड़े पतीलों पर कुछ चढ़ा था। सोना जो और आगे बढ़ी तो देखा ननकू दूल्हा बना बैठा है और पास में गठरी बनी लाल कपड़ों में दुल्हन। अंदर से उठा उसका गुस्सा उसके सर पर चढ़ गया। पैरों की चप्पल उतार उसने पीछे से जाकर ननकू के सर पीठ पर जी भर कर लगाई। खुशी का माहौल थम गया। कई पल तक किसी की समझ में नहीं आया कि यह क्या हुआ। दूल्हे का सेहरा हार नोचकर किसने फेंका। दुल्हन भी घूंघट उठाकर हैरत से शौहर को पिटता देख रही थी। पल भर बाद दृश्य दूसरा था। तीनों विधवाएं सोना का झोंटा पकड़ बकरी की तरह उसे इधर उधर घसीट रही थीं। दूल्हा जब जरा होश में आया, किराए पर ली चमचमाती शेरवानी का कॉलर उधड़ा देखा और पगड़ी को कीचड़ में लोटता हुआ पाया तो उसका पारा सातवें आसमान पर जा चढ़ा। लातों की बारिश उसने सोना के कूले पीठ पर इस तरह करनी शुरू कर दी जैसे धोबी घाट पर कपड़े पछाड़ता हो। यह हाल देख लड़की वाले परेशान हो उठे। दुल्हन जाकर मां से लिपट गई और बाकी लोग दुम दबाकर भागने लगे। तभी अधमरी सोना को नाली के पास छोड़कर ननकू तैश में पलटा और चूल्हे के पास से चाकू उठाकर उसने ससुराल वालों को दिखाकर उसी जुनूनी कैफियत में चिल्लाकर सबसे कहा, कोई जाने न पाए वरना सर धड़ से अलग कर दिया जाएगा। कौन से हजारों मेहमान थे, कुल पंद्रह बीस की भीड़ थी। जान किसे प्यारी न होती तो सब दम साध कर बैठ गए। तीनों विधवाओं ने टीन की कुर्सी पर दुल्हन को बिठाया और लाल दुपट्टे को साफा ननकू के सर पर बांधा। उसे दूसरी कुर्सी पर बिठा पहले की तरह ढोलक लेकर बैठ गईं। सुहाग के गाने की तान में लोगों की खुसुर पुसुर गुम हो गई। सोना ने कराह कर सर उठाया तो देखा वहां कुछ भी नहीं बदला था। फिर अपने को ताका जहां बहुत कुछ बदल चुका था। किसी तरह उठकर लड़खड़ाती हुई बस स्टॉप की तरफ बढ़ने लगी। सोना जख्मी कबूतरी की तरह टूटे डैनों के संग अब रमजान के पास पहुंची। तब तक वह एक बोतल संतरा चढ़ा नशे में धुत औंधा पड़ा था। सोना ने हल्दी का लेप खुद ही चोटों पर लगाया और चुपचाप लेटकर सोचने लगी कि वह कई दिनों तक चलने फिरने के काबिल नहीं रह पाएगी, वरना कल से वह भी एक मेज डाल स्त्री का अड्डा बना लेती। मगर अब तो सुबह जब रमजान की आंख खुली तो सोना को बुखार में तपते देखा। डॉक्टर ने इंजेक्शन लगा कुछ दवाएं दी जिससे सोना रात तक संभल गई और बुखार भी उतर गया। रमजान का दिल लड़की के लिए दुख रहा था। उसकी माँ को कहाँ ढूंढे जो सोना को जाकर उसके सुपुर्द कर दे। सारे दिन अड्डे पर इसी उधेड़बुन में रहा।
पीली कोठी में सोना को झाड़ू पोंछे की नौकरी मिल गई। उससे पहले उसने स्त्री करना चाहा तो कपड़े जला डाले। ज़िंदगी में अपना खानदानी पेशा कभी किया हो तो जानती। वह तो बस कपड़ा जमा करने का काम जानती थी, जो रमज़ान को पसंद न था। वह कोठी वालों को जानता था। साहब लोगों से शाही आदतों के उनके नौकर और ड्राइवर होते हैं। तो भी वह सोना को रोक नहीं सकता था। आखिर उसकी घरवाली के लौटने में दो दिन बाकी थे। इस बीच सोना ने मालकिन को खुश कर गैरेज में सोने की इजाज़त ले ली थी। यह जानकर रमज़ान ने राहत की सांस भरी। सोना अब पूरे अठारह साल की हो रही थी। इस बीच उसने छह सात ठिकाने बदले, जहाँ जमने लगती वहीं से उखाड़ दी जाती। इस कोठी में भी हज़ारों काम मुफ़्त करती कि रात को बंद जगह सोने को मिल जाए। झाड़ू पोछा कर जब गर्म प्याला चाय पीती तो भूखी अंतड़ियाँ ऐंठने लगती। बंधा बंधाया खाने का हिसाब तो था नहीं। कभी कोठी से मिल गया तो कभी रमज़ान ने अपनी रोटी उसे थमा दी। मगर उधर जब उसके हाथ में दो सौ के नोट आए तो उसने दोपहर को पिछवाड़े वाले ढाबे पर दो रोटी और साथ में मिली दाल खानी शुरू कर दी। कपड़ा, चप्पल, शॉल मैम साहब की उतरन मिल गई थी। चादर भी बिछाने को उन्होंने दे दी थी। ज़िंदगी में ठहराव सा आ गया था। एक रात जब सोना गहरी नींद सो रही थी तो उसे सपने में लगा कि उसकी माँ उसे सीने से लिपटा प्यार कर रही है। फिर उसे लगा कि दो मज़बूत बाहें उसे अपने कसाब में पकड़ रही हैं। इतने दिनों बाद पति का स्पर्श उसे सोते में भी सुख दे रहा था। तभी ठंड की झुरझुरी से वह जाग उठी। अंधेरे में उस पर कोई झुका था। उसकी गर्म साँसें उसके चेहरे को छू रही थीं। खुशबू का एक झोंका बहा। सपनों और नींद में सब कुछ धुंधला सा दिया। मगर यह खुशबू ननकू के पास से तो पसीने की गंध आती थी। कौन? कौन? सहमती सी सोना बोली। चुप, किसी को पता भी नहीं चलेगा। उठ चल मेरे कमरे में, वहाँ नरम बिस्तर है, आराम से लेटना, उठ। छोटे साहब? चौंक पड़ी सोना। पीठ सहलाते हाथों को उसने झटका और उछलकर खड़ी हो गई। मर्दाने हाथों की जकड़न बढ़ी तो उसने बाजुओं पर अपने नुकीले दांत गाड़ दिए। दर्द की शिद्दत से गिरफ्त ढीली पड़ी, मगर उसी के साथ एक जोरदार चांटा सोना के गाल पर पड़ा। उसकी आँखों के सामने तारे टूटे। वह लड़खड़ाकर दीवार से टकराई। तभी उसे महसूस हुआ कि हाथों की वहशत फिर सांप बनकर उसे जकड़ रही है। कुछ देर तक सांस रोके बेजान सी खड़ी रही। उसे बेहोश जानकर छोटे साहब ने उसे ज़मीन पर लिटाया और तभी उसने पूरी ताकत से लात सीने पर मारी और कार और साइकिल के औजारों के बीच से कुछ उठाया। भरपूर हाथ से छोटे साहब के सर पर दे मारा।
गुलाबी ठंड में सड़क के किनारे बैठी सोना जाड़े से कांप रही थी। उसे अपने कपड़ों की गठरी और चादर याद आ रही थी। उसने बहते आंसुओं को पहुंचा और थका बदन घसीटा। पौ फटने से पहले उसे यह इलाका छोड़ना पड़ेगा। पता नहीं छोटे साहब का सर फटा या पुलिस में रपट लिखवाई गई तो वह बच नहीं पाएगी। कहाँ जाए? सड़क के किनारे चलते चलते उसके बदन में गर्मी आई। पैर में कुछ चुभने से उसे रुकना पड़ा। कांटा निकालते हुए उसे अपने बाप की झुग्गी का ख्याल आया। बाप की याद से वह वहीं बैठे बैठे फपक पड़ी। न वह मरता, न उन सबकी लत लगती। वह बस्ती बदली नहीं थी। बिना पानी के गंदगी से बजबजाती हुई उसकी झुग्गी का कहीं कोई पता नहीं था। आबादी बढ़ने से झोंपड़ियों की तादाद बढ़ गई थी। आधे से ज़्यादा लोग नए थे। पुराने अपना कब्जा बेच कहीं चले गए थे। वहाँ से जब निराश लौटने लगी तो उसे ध्यान आया कि रघु दादा से मिलती जाऊँ, शायद कोई काम बन जाए। रघु ने उसे ठहरने की एक जगह दे दी। दिगंबर के रिश्ते से उसे थोड़ा बहुत नगद भी दिया गया, ताकि अपनी ज़िंदगी बसा सके। कोठियों से उसका अनुभव कड़वा था, मगर काम मांगने कहाँ जाती? हार कर वहीं पहुँची और काम कर अपने ठिकाने लौट आती। पंद्रह बीस दिनों में वो पुरानी कड़वाहट भूलकर फिर से अपने को खुश रखने लगी और उसने तय किया कि बाकी ज़िंदगी अब वह इसी बस्ती में गुजार देगी। सोना की दूसरी शादी की बात रमज़ान ने एक दो लोगों से चलाई थी जिन्होंने सोना को रमज़ान के घर देख पसंद किया था। मगर जैसे ही उन्हें पता चला कि यह छोड़ी हुई औरत है, उनका नज़रिया ही सोना की तरफ़ से बदल गया। बिना तलाक वाली औरत को कौन घर में रखकर मुसीबत मोल लेता? चाचा, तुम काहे इन सब के चक्कर में पड़े हो? मुझे नौकरी दिलवा दो अभी। ठिकाना मिल जाए तो दिमाग सही सोचेगा। सोना रमज़ान की परेशानी देख खींच उठती। धोबियों में लाली की बात किसी से छुपी न थी। कहने वालों ने तो यहाँ तक भी कह दिया कि माँ को देखना हो तो बेटी को देखो, और जो बेटी को देखना हो तो माँ को देख लो। सोना आखिर उसी लाली धोबिन की बेटी है ना, जो दिगंबर के साथ बैठ गई। तो फिर सोना कैसा अपना घर बसाए रखती? उसे भी तो कोई ना कोई पैसे वाला मर्द चाहिए होगा। तभी शौहर के घर से भागकर चाचा के घर पड़ी है। सारी बातों से रमज़ान का दिमाग भन बनाने लगता। अपने दोस्त राजा की याद उसे आती कि दोनों एक साथ गाँव से निकले थे। इस बड़े शहर की भीड़ में दोनों अलग हुए तो फिर मौत के दिन ही वो राजा का चेहरा देख पाया था। अब जो सोना की उसी बस्ती में जमने की खबर रमज़ान को मिली तो वह बड़ा खुश हुआ। वह दोपहर भी बड़ी मनहूस थी जब बुलडोजर ने उसकी झुग्गी के संग सारी बस्ती उजाड़ दी। वह ज़मीन किसी ठेकेदार ने खरीद ली थी।
वहां पर वह एक सिनेमा हॉल बनाना चाहता था। रघु दादा की भी कुछ न चली और लुटा पिटा गरीबों का काफिला अपने ही घर के मलबे पर रात गुजारने को मजबूर हुआ। सोना का दिल उस रात से चार दीवारी की चाहत से मुक्त हो गया। उसके अंदर एक नफरत का उबाल हर दीवार को गिरा गया। उसने मिट्टी के ढेर पर बैठे बैठे सामने कतार से खड़े पक्के ऊंचे मकानों कोठियों को देखा, फिर वहीं ढेर पर लेट गई। ऊपर आसमान पर तारे छिटक रहे थे। उन्हें देख सोना का दिल हल्का हुआ और अंदर से एक हंसी फूटी। उसकी चौकन्नी आंखें पहले से ज्यादा चमकदार हो उठी। इस बस्ती के मलबे के ढेर के सामने सोना ने चलता फिरता ढाबा खोल लिया। सुबह से चाय भट्टी पर चढ़ जाती और दोपहर को आलू गोभी की सब्जी के साथ रोटी बनने लगती। मजदूरों को खिलाकर जब वह परात में बचे आटे की दो लोई को अपने लिए बेलती तो सुख का एक असीमित सागर सीने में मचलता। उसका मस्त चेहरा देखकर अक्सर मजदूर उसके संग ब्याह रचाने की बात कहते तो वह खिलखिलाकर हंस पड़ती। फिर गंभीर हो पूछती, एक रोटी और ले ले ताकि फिजूल की बातों की जगह न तेरे पेट में बचे न दिमाग में। मजदूर खिसियाकर उठ जाता और सोना जमीन पर थूक देती, जैसे कह रही हो कि इस दुनिया के हर कोने पर मर्द खड़ा मिलेगा, कभी प्रेमी के रूप में तो कभी बलात्कारी के रूप में, मगर जो पति ढूंढने निकलो तो एक भी कायदे का आदमी नजर नहीं आएगा जिसके साथ उम्र एक छत के नीचे गुजार दी जाए। मैं तो यूं ही भली, ना कोई मेरा ठौर ठिकाना, ना मैं किसी के घर की मालकिन। दुनिया की आबादी हूँ और हालात की शहजादी हूँ। इन मर्दों को अब कौन समझाए। दोस्तों, अभी आप सुन रहे थे नासिरा शर्मा द्वारा लिखी हुई एक कहानी, मेरा घर कहाँ। दोस्तों, अगर कहानी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।